नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज हम जानेंगे Aircraft Fire and Rescue के बारे में। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है और हर एक बार क्वेश्चन एग्जाम के अंदर यहाँ से पूछे जाते हैं। और इससे पहले चैनल पर नए हैं तो एक बार सब्सक्राइब का बटन जरूर दबा दें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। तो चलिए फ्रेंड्स, अधिक समय ना लेते हुए टॉपिक को शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन अपने पास में कि हवाई अड्डा किसे कहा जाता है? तो हवाई अड्डा एक ऐसा स्थान या ऐसा क्षेत्र होता है जहां से हवाई जहाज को उतरने और चढ़ने की व्यवस्था होती है, तो उसी जगह को हम किसके नाम से, हवाई अड्डे के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है अपने पास में कि टच पॉइंट किसे कहते हैं? तो हवाई अड्डे का वह भाग जहां पर हवाई जहाज के उतरते समय सबसे पहले हवाई जहाज जमीन के जिस हिस्से को छूता है एयरपोर्ट पे, उसी को किसके नाम से, टच पॉइंट के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है अपने पास में थर्ड कि रनवे किसे कहते हैं? तो जब भी उतरते समय जहाज सबसे पहले जिस हिस्से को छूता है तो उसको कहा जाता है टच पॉइंट, लेकिन उसके आगे का, टच पॉइंट से आगे का जो भाग होता है, हिस्सा होता है, क्षेत्र होता है, उसको कहा जाता है रनवे। तो रनवे किसे कहते हैं? टच पॉइंट के बाद हवाई जहाज के ठहरने का जो स्थान होता है, रास्ता होता है, उसी को हम किसके नाम से, रनवे के नाम से जानते हैं। फोर्थ नंबर क्वेश्चन अपने पास की एप्रोन किसे कहा जाता है? हवाई अड्डे के जिस क्षेत्र के अंदर हवाई जहाज को खड़ा किया जाता है उसी जगह को, उसी एरिया को, उसी क्षेत्र को किसके नाम से, एप्रोन के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हैंगर किसे कहते हैं? जब भी हवाई जहाज के अंदर कोई भी टेक्निकल खराबी आ जाती है तो उसको सही करने के लिए जिस स्थान के ऊपर ले जाया जाता है उसी को हम किसके नाम से, हैंगर के नाम से जानते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जैसे अपने पास में कोई गाड़ी है वो खराब हो जाती है तो उसको सही करने के लिए गैराज के अंदर लेके जाते हैं, तो उसी प्रकार से हवाई जहाज के अंदर जब कोई टेक्निकल प्रॉब्लम आती है, खराबी आती है, तो इसको हैंगर के अंदर सही किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है अपने पास में कि मर्सी एरिया किसे कहा जाता है? देखिए मर्सी एरिया होता है जब भी जहाज के जो टायर होते हैं वो कारणवश टेक्निकल प्रॉब्लम के कारण बाहर की तरफ नहीं निकल पाते, क्योंकि जब भी जहाज नीचे उतरेगा तो सबसे पहले उसके जो पहिए होते हैं वो टिकेंगे, लेकिन कारणवश वो जो पहिए हैं वो बाहर की तरफ नहीं निकल पाते, तो ऐसी सिचुएशन में क्या किया जाता है, कुछ एक स्पेशल एरिया बनाया जाता है इनके लिए, और वो जो मर्सी एरिया है वो कीचड़, घास फूस, रबड़ और पानी इनके माध्यम से तैयार करके और वहाँ की जो एरिया, जो क्षेत्र जमीन होती है वो चिकनी बनाई जाती है, ताकि जब भी उसका टायर बाहर की तरफ जो नहीं निकल पा रहा तो उस फ्लाइट को, उस जहाज को उस मर्सी एरिया के अंदर पेट के बल उतारा जाता है, ताकि किसी भी प्रकार का जो नुकसान है उसके अंदर ना हो। तो उस क्षेत्र को, उस एरिया को किसके नाम से, मर्सी एरिया के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि मर्सी एरिया जो है वो किसका बना होता है? तो मर्सी एरिया घास फूस, कीचड़ और पानी के माध्यम से तैयार किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास में कि क्रिटिकल एरिया किसे कहते हैं? हवाई जहाज के अंदर जब भी आग लगती है तो उस क्षेत्र को आपातकालीन स्थिति के अंदर जिस स्थान के ऊपर जहाज खड़ा किया जाता है तो उसी जगह को, उसी एरिया को, उसी क्षेत्र को क्रिटिकल एरिया के नाम से जानते हैं। जैसे कोई भी आपातकालीन स्थिति होती है एयरपोर्ट के ऊपर तो उसको एक जगह के, फिक्स जगह के ऊपर लेकर के जाते हैं, खड़ा किया जाता है, तो उसी आपातकालीन स्थिति के अंदर ले जाया जाता है, तो उसी एरिया में जिस स्थान पर खड़ा करते हैं जहाज को, उस जगह को किसके नाम से, क्रिटिकल एरिया के नाम से जानते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है एलरोन किसे कहते हैं? तो हवाई जहाज के पीछे का जो पतवार होता है उसे को एलरोन के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट आता है बेली किसे कहते हैं? तो फ्यूजलेंस के नीचे का जो भाग होता है उसे कहा जाता है बेली। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बल्क हेड किसे कहा जाता है? तो जहाज का जो ऊपरी भाग होता है जो एक कंपार्टमेंट को दूसरे कंपार्टमेंट से अलग करने का काम करता है, तो उसको क्या कहा जाता है, बेली। नेक्स्ट है कि बल्क हेड किसे कहते हैं? सॉरी, बेली फ्यूजलेंस के नीचे का जो भाग होता है उसे और बल्क हेड कहा जाता है। ऊपर का भाग जो एक कंपार्टमेंट को दूसरे कंपार्टमेंट के अंदर अलग करता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास में कैनोपी, कि कैनोपी जो है वो किसे कहा जाता है? कैनोपी एक फिक्स या फिर सरकने वाला भाग होता है जो कि कोकपिट को छाया देने का काम करता है। कोकपिट किसे कहते हैं? जहां पे जो पायलट बैठता है उसी जगह को, उसी क्षेत्र को किसके नाम से, कोकपिट के नाम से जानते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है काउलिंग, कि काउलिंग किसे कहते हैं? तो इंजन के भाग को ढकने वाला भाग इंजन जो होता है उसके ऊपर एक कवर किया हुआ भाग होता है, एरिया होता है, उसको जब भी किसी भी प्रकार की आग वगैरह लग जाती है तो वो जो आग है वो इंजन तक ना पहुंच पाए, तो इस कारण से उसको एक कवर किया जाता है, ढका जाता है और उस कवर को हम हटा भी सकते हैं। तो उसको किसके नाम से? काउलिंग के नाम से जानते हैं। फिर नेक्स्ट आता है काउल फ्लैप्स किसे कहते हैं? यह एक एडजस्टेबल ढकने वाला भाग होता है जिसे फ्लैप्स इंजन के पास में होता है। ठीक है, नेक्स्ट है एम्पिनेज, कि एम्पिनेज किसे कहा जाता है? तो एम्पिनेज जो है वो ई एल वो इसमिल्ली होता है जिसमें स्टेबलाइजर्स, एलिवेटर आदि जो है वो लगे होते हैं, तो उसको किसके नाम से? एम्पिनेज के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट आता है फ्यूजलेंज किसे कहते हैं? हवाई जहाज का वह मुख्य भाग होता है जिसके साथ में विंग तथा टेल जो है वो जुड़ा होता है, जिससे फायर फाइटिंग करने में सफलता मिलती है, तो उसी को फ्यूज लेंस के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट आता है कॉकपिट, कि कॉकपिट किसे कहते हैं? अभी हमने बात की कॉकपिट, तो पायलट के बैठने की खुली या फिर वो जो बंद जगह होती है उसी को कॉकपिट के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट आता है टैक्सी वे, वह रास्ता जो जमीन हवाई अड्डे के ऊपर बना होता है और हवाई जहाज के टैक्सी के काम आता है, तो उस रास्ते को किसके नाम से? टैक्सी वे के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट आता है स्टॉप वे, एक आयताकार क्षेत्र जो जमीन पर रनवे के आखिर के अंदर होता है और जो हवाई जहाज के उड़ते समय किसी कारणवश ना उड़ पाता है हवाई जहाज, तो उस समय हवाई जहाज को रुकने के लिए एक लंबी दौड़ लगानी पड़ती है, तो इसलिए हवाई जहाज को स्टॉप में, में जाकर रुकना पड़ेगा, तो उस एरिया को किसके नाम से? स्टॉप वे के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट आता है मोनोक्यूरिंग एरिया, तो एप्रोन जो होता है उसको छोड़कर हवाई जहाज की हरकत हवाई अड्डे में टैक्सी वे व रनवे के ऊपर होती है, उस जगह को मोनोक्यूरिंग एरिया के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है एरो, एरोड्रोम कंट्रोल टावर क्या होता है? यह एक इकाई स्थापित की जाती है, यह एक इकाई स्थापित की जाती है जो हवाई अड्डे के यातायात व वायुयान जो यातायात होते हैं उनको निरंतर सेवाएं देने का काम करता है, तो उसको किसके नाम से? एरोड्रोम कंट्रोल टावर के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट आता है बाइंड डायरेक्शन इंडिकेटर। तो बाइंड डायरेक्शन इंडिकेटर जो होता है वो एक यंत्र होता है जो हवा की दिशा और रफ्तार को डिग्री आदि के अंदर बताने का काम करता है। यानी एक इंडिकेटर है जो कि हवा की रफ्तार और दिशा को बताने का काम करता है, तो उसे बाइंड डायरेक्शन इंडिकेटर के नाम से जानते हैं।
नेक्स्ट है टैक्सी होल्डिंग पोजीशन। वह पोजीशन जो रनवे से पहले होती है तथा जहां जहाज हवाई जहाज के रनवे के ऊपर आने से पहले रुकना पड़ता है तो उसे टैक्सी होल्डिंग पोजीशन के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट आता है इंस्ट्रूमेंट रनवे। वह रनवे जहां हवाई जहाज के उतरने की सहायता के लिए छोटे-छोटे यंत्र लगे होते हैं उन्हें इंस्ट्रूमेंट रनवे के नाम से जाना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट जो क्वेश्चन अपने पास में नेक्स्ट आता है वो landing direction indicator. Landing direction indicator एक ऐसा डिवाइस यंत्र होता है जो हवाई जहाज के उतरने व चढ़ने के लिए डायरेक्शन देने का काम करता है, तो उसे लैंडिंग डायरेक्शन इंडिकेटर के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट आता है रनवे लाइट। ये एरोनॉटिकल ग्राउंड लाइट रनवे के किनारे व दिशा को दर्शाने का काम करती है, तो उसे क्या कहा जाता है? Runway light. नेक्स्ट आता है टैक्सी वे लाइट। ये टैक्सी वे के दोनों साइड के अंदर लगी होती है और हवाई जहाज का टैक्सी करते समय गाइड करने के अंदर काम में आती है। नेक्स्ट आता है थ्रेश होल्डिंग लाइट। रनवे के कुछ हिस्से के अंदर जो जहाज के उतरने के काम आता है वहां उस स्थान के ऊपर ये थ्रेश होल्डिंग जो लाइट्स होती हैं वो लगी होती है। उसके बाद आता है टैक्सी होल्डिंग पोजीशन मॉकरिंग, यानी कि यह एक टैक्सी वे के ऊपर रनवे से पहले होता है जहां हवाई जहाज रुकता है और एटीसी यानी एयर ट्रैफिक कंट्रोल की अनुमति के बाद में रनवे के ऊपर आता है। नेक्स्ट आता है एरोड्रोम ट्रैफिक। यह हवाई अड्डे की सतह के ऊपर एड्रोम के नजदीक यातायात को हवाई अड्डा यातायात के नाम से जानते हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट आता है एरोड्रोम ट्रैफिक सर्किट। एक स्पेशल बनाया गया पथ होता है जो हवाई जहाज के उतरने से पहले उसे एरोड्रोम ट्रैफिक कहते हैं। ठीक है, एक स्पेशल जो पथ बनाया जाता है जो हवाई जहाज के उतरने से पहले होता है तो उसे एरोड्रोम ट्रैफिक के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट आता है एलरोन। जब हवाई जहाज के पंखे को हिलाने वाला जो भाग होता है जो उसके साथ में लगा होता है उसे टिल्टिंग मोशन देने का काम करता है। कौन सा? टिल्टिंग मोशन। जो भी पंखड़ी उसकी जो घूमती है पंखे की, तो वो टिल्टिंग मोशन देने का काम करता है, तो वो क्या कहलाता है? एलरोन। नेक्स्ट आता है अपने पास में कि बेली के नाम से किसे जाना जाता है? तो बेली होता है जहाज की मुख्य बॉडी के नीचे वाला भाग, किसके नाम से? बेली के नाम से जाना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट आता है बुल्क हेड। ये एक सीधा अपराइट टाइप होता है जो एक कंपार्टमेंट से दूसरे कंपार्टमेंट के अंदर विभाजित करने का काम करता है। फिर उसके बाद में आता है कैनोपी। यह कॉकपिट में पायलट के सिर के ऊपर मजबूत शीशे का बने बना होता है जो कि फिक्स या फिर शटर टाइप होता है, यानी कि या तो फिक्स भी हो सकता है या फिर शटर टाइप भी हो सकता है, जिसको हम ऊपर नीचे कर सकते हैं। फिर ये एक ही क्वेश्चन दो बार टाइप हो गया है। फिर नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसके बाद में बात करते हैं कॉकपिट। कॉकपिट जो है वो पायलट के बैठने की जो जगह होती है उसको कॉकपिट के नाम से जानते हैं। फिर आता है फ्यूज लेंज। फ्यूज लेंज होता है एरोप्लेन की बॉडी को फ्यूज लेंज के नाम से जानते हैं, जिसके अंदर पंखा और पूंछ यानी जो टेल होती है वो लगी होती है वो। नेक्स्ट आता है बलखेड़। हवाई जहाज के अंदर जो पोजीशन होती है उसमें एक कंपार्टमेंट से दूसरे कंपार्टमेंट को अलग करने का एक भाग होता है। फिर उसके बाद आता है एलिवेटर। यह हवाई जहाज के पीछे जो पूंछ होता है उसके अंदर लगा होता है और जो हवाई जहाज को 360 डिग्री एंगल के ऊपर घुमाने में सहायता प्रदान करने का काम करता है। यानी हवाई जहाज को जब भी घुमाना होता है 360 डिग्री घुमाने का काम कौन करता है? एलिवेटर। नेक्स्ट आता है एम्पीनेज। हवाई जहाज का पिछला हिस्सा जहां एलिवेटर, स्टेबलाई व राइडर आदि लगे होते हैं, तो उसे एम्पीनेज के नाम से जानते हैं। फिर आता है रूडर। रूडर जो होता है वो जहाज की टेल के अंदर एक खड़ा हुआ भाग, आपने देखा होगा एक खड़ा हुआ भाग होता है जो हवाई जहाज की दिशा को कंट्रोल करने का काम करता है। ये दाएं से बाएं, बाएं से दाएं मोड़ने का जब काम होता है तो वहां पे रूडर की सहायता ली जाती है। फिर उसके बाद में आता है सेफ्टी ग्लास। ये जहाज की खिड़कियों के अंदर लगे शीशे होते हैं जिसे हम किसके नाम से, सेफ्टी ग्लास के नाम से जानते हैं। नस्लें, नस्लें होती हैं जहां पे सवारियां बैठती हैं तो उस जगह को किसके नाम से, नस्लों के नाम से जानते हैं। फिर आता है इमरजेंसी डोर। आपातकालीन स्थिति के अंदर जो निकलने के दरवाजे होते हैं उनको इमरजेंसी डोर के नाम से जानते हैं। एयरक्राफ्ट विंग, जहाज के अंदर जो पंखे लगे होते हैं उसको एयरक्राफ्ट विंग के नाम से जानते हैं। फिर आता है डोर। दरवाजे जो होते हैं हवाई जहाज के अंदर टोटल चार होते हैं, दो आगे की तरफ, दो पीछे की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है नोज। नोज होता है हवाई जहाज का आगे का जो भाग होता है उसको हम नोज के नाम से जानते हैं, और पीछे का जो भाग होता है उसको किसके नाम से, टेल के नाम से यानी पूंछ के नाम से जानते हैं। तो नोज हवाई जहाज के आगे का भाग, टेल हवाई जहाज के पीछे का भाग। फिर आता है फ्यूल टैंक। फ्यूल टैंक होता है जिसके अंदर फ्यूल भरा होता है, पेट्रोल भरा होता है, उसे फ्यूल टैंक के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट आता है कार्मो, कार्गो कंपार्टमेंट। जहाज के निचले हिस्से में बने जो कंपार्टमेंट होते हैं जिसमें सामान रखा होता है तो उसे कार्गो कंपार्टमेंट के नाम से जानते हैं। फिर आता है कॉलिंग। इंजन को इंजन का जो कवर होता है उसे कहते हैं, जो जहाज के इंजन को छोटा कवर होता है जिसको हम हटाने का काम भी कर सकते हैं, तो वो क्या कहलाता है, कॉलिंग। फिर आता है सेफ्टी ग्लास। सेफ्टी ग्लास एक प्लास्टिक का ग्लास होता है जो क्रू के ढांपने या खोलने के लिए काम आता है, तो वो क्या कहलाता है, सेफ्टी ग्लास। नेक्स्ट आता है अंडर कैरिज। ये जो है वो अंडर कैरिज है, अंडर कैरिज। अंडर कैरिज किसे कहा जाता है, तो हवाई जहाज के पहिए की जो जगह होती है नीचे की तरफ, उसको हम किसके नाम से, अंडर कैरिज के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट आता है टर्मिनल बिल्डिंग। यह बिल्डिंग एक प्रकार से डिजाइन करके बनाई जाती है जिसमें स्वागत कक्ष होता है, यानी जब भी हम किसी भी जगह ऊपर यात्रा करनी होती है जहाज के माध्यम से, तो जब भी सबसे पहले जिस बिल्डिंग के अंदर जाते हैं जो स्वागत कक्ष होता है वो, कंट्रोल कक्ष होता है वो, और जिसमें आने जाने वाले पैसेंजर का सामान आदि चेक करने का काम किया जाता है, तो उसको किसके नाम से, टर्मिनल बिल्डिंग के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट आता है हैंगर। हवाई जहाज के अंदर जो भी टेक्निकल प्रॉब्लम आ जाती है, खराबी आती है, तो उसको सही करने का जो स्थान होता है उसे हैंगर के नाम से जानते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है मर्सी एरिया। मर्सी एरिया जब भी हवाई जहाज का पहिए बाहर की तरफ नहीं निकल पाते तो ऐसी स्थिति के अंदर उसे एक विशेष प्रकार के क्षेत्र के अंदर उतारा जाता है, उसे मर्सी एरिया के नाम से जानते हैं। फिर उसके बाद में क्वेश्चन आता है नेक्स्ट कि एयरपोर्ट के ऊपर जो इमरजेंसी है वो कितने प्रकार से लगती है, किस किस कारण से लगती है और उनके प्रकार कौन से हैं। सबसे पहले आता है एयरक्राफ्ट एक्सीडेंट, यानी कि जब भी हवाई जहाज एयरपोर्ट के ऊपर आपस में टकरा जाते हैं तो टकराने के बाद में जो इमरजेंसी लगती है, सबसे पहले वो जो इमरजेंसी लगती है ताकि टकराने के बाद में जो हवाई अड्डा जो क्षेत्र होता है वहां पर बाहर एयरड्रोम, यानी अगर वहां पे एयरपोर्ट के ऊपर किसी भी प्रकार की अगर एक्सीडेंट हो जाती है तो वहां पर भी इमरजेंसी लगानी पड़ती है। लेकिन बहुत बार क्या होता है, जब भी उड़ा उड़ते समय जो जहाज होता है वो भी आपस में टकरा जाता है, तो उस स्थान के ऊपर जो एयरपोर्ट होता है, हवाई जहाज, हवाई अड्डा जो क्षेत्र होता है, उसको किसी भी प्रकार की उसकी जो जिम्मेवारी है वो नहीं होती, ठीक है। नेक्स्ट आता है फुल इमरजेंसी। फुल इमरजेंसी होता है यदि अगर हवाई जहाज उड़ रहा है और मेजर फॉल्ट है, उस जहाज के अंदर मेजर फॉल्ट है, ईंधन के अंदर धुआं या फिर पहिए उस ईंधन जो होता है वो कम है, धुआं निकल रहा है या फिर पहिया जो है वो बाहर की तरफ नहीं निकल पाता, तो इस कारण से जो इंजन है वो काम करना फेल हो जाता है, ब्रेक फेल हो जाते हैं, तो ऐसी स्थिति के अंदर क्या लगाया जाता है, फुल इमरजेंसी लगाई जाती है।
नेक्स्ट जो क्वेश्चन आता है अपने पास में कि एयरक्राफ्ट ग्राउंड एक्सीडेंट, जब भी ग्राउंड के ऊपर जो जहाज आते हैं वो आपस में टकरा जाते हैं तो उस दौरान जो है होता है वो क्या कहलाता है, एयरक्राफ्ट ग्राउंड एक्सीडेंट। तो उस कारण से भी जो है इमरजेंसी लगाई जाती है। इसके बाद आता है बम्ब आदि। एयरपोर्ट के ऊपर किसी भी प्रकार के बम्ब वगैरह की जो सूचना मिलती है तो उस दौरान भी वहां पे इमरजेंसी है वो लगानी पड़ती है। नेक्स्ट आता है अपहरण की धमकी अगर मिल जाती है तो उस दौरान, यानी कि कोई भी व्यक्ति हवाई जहाज के अंदर किडनैप कर लेता है और या फिर एयरपोर्ट के ऊपर किसी भी व्यक्ति को किडनैप कर लिया जाता है आतंकवादियों वगैरह के माध्यम से, तो उस दौरान भी जो है वो इमरजेंसी लगाई जाती है। नेक्स्ट आता है हवाई जहाज जो जब भी एयरपोर्ट के ऊपर उतरता है तो उस जगह के ऊपर जो फायर ब्रिगेड की गाड़ी है उसका होना बहुत ही जरूरी है। जब तक फायर ब्रिगेड की गाड़ी नहीं होगी तब तक जो जहाज है वो एयरपोर्ट के ऊपर नहीं उतरेगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बात करते हैं। अगर हवाई जहाज बाहर से आग लग रही है, यानी कि जब भी हवाई जहाज है उसके अंदर आग लगी और उस जहाज के अंदर अगर आग लगी हुई है बाहर की तरफ से, तो हमें कभी भी हवाई जहाज के अंदर जब भी आग लगती है तो उसको अगर हमने तीन मिनट के अंदर कंट्रोल करने का टाइम दिया जाता है, अगर तीन मिनट के अंदर हम कंट्रोल कर सकते हैं तो कंट्रोल कर देंगे, अन्यथा जो सारा जहाज है वो जल करके राख हो जाएगा। ठीक है, तो इसलिए अगर तीन मिनट के अंदर हमारी आग जो है वो जहाज की फ्लाइट की वो कंट्रोल हो जाती है तो हम कर सकते हैं, और तीन मिनट से जो ही अगर ज़्यादा होगा टाइम तो उसके अंदर जो भी व्यक्ति बैठे हुए हैं, जो भी बॉडी है वो जलना स्टार्ट हो जाती है और उसके अंदर जो है वो बदबू निकलना शुरू हो जाती है, मेल्ट होना भी शुरू हो जाता है। नेक्स्ट आता है रिस्पॉन्स टाइम। रिस्पॉन्स टाइम किसे कहते हैं? जो हवाई जहाज होता है उसके अंदर आग लगती है तो आग की सूचना मिलने के समय से लेकर, हवाई जहाज में आग लगी और जो ही सूचना जो फायर टीम को मिली, तो आग की सूचना मिलने से लेकर और आग का बुझाने का जो कार्य शुरू हम करते हैं तो उस टाइम को किसके नाम से, रिस्पॉन्स टाइम के नाम से जानते हैं। जैसे हमने एक बजकर दो मिनट के ऊपर हमें सूचना मिली आग की, तो हमने क्या किया, तुरंत एक बजकर दो मिनट से अपनी जो जो क्रैश टेंडर थी उसको लेकर के बाहर की तरफ निकल पड़े, और जब हमने सबसे पहले आग को बुझाना शुरू किया तो जब से हमने चलना सूचना मिली उस समय से लेकर और आग को बुझाना शुरू किया, प्रारंभ किया, उस समय को हम किसके नाम से, रिस्पॉन्स टाइम के नाम से जानते हैं। अब ये जो रिस्पॉन्स टाइम है वो कितने समय का होता है, एक सौ समय सेकंड का होता है। जब भी एयरपोर्ट पे आग लगती है तो 142 सेकंड के अंदर आपको फोन की सूचना भी लेनी है और उस आग को बुझाना भी प्रारंभ करना है। तो 142 सेकंड एयरपोर्ट के ऊपर रिस्पॉन्स टाइम माना जाता है, ठीक है, यानी इससे भी कम ही होता है। नेक्स्ट आता है फिर उसके बाद में कंट्रोल टाइम। कंट्रोल टाइम क्या होता है? रिस्पॉन्स टाइम जिसके अंदर हमें सूचना मिली और आग प्रारंभ करना शुरू कर दिया बुझाना, और कंट्रोल टाइम होता है कि आग का 90% बुझाना, हम आग जो है वो 90% बुझाना शुरू कर दिया हमने, मात्र 10% बची हुई है, तो उसको हम किसके नाम से, कंट्रोल टाइम के नाम से जानते हैं। फिर आता उसके बाद में एयरपोर्ट के ऊपर जो आग को बुझाने के साधन होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं, तो उनके बारे में भी हम बात कर लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं first aid fire fighting equipment. तो first aid fire fighting equipment के अंदर क्या-क्या आते हैं, जैसे हो गया फायर ब्रिगेड की गाड़ी होगी, ठीक है, और जो होजरी होज सिस्टम हो गया, तो ये छोटे मोटे जो इक्विपमेंट होते हैं वो किसके अंदर आते हैं, first aid fire fighting equipment. दूसरा आता है मेजर फायर फाइटिंग इक्विपमेंट। इसके अंदर मेजर जो व्हीकल्स होते हैं, जो गाड़ियां होती हैं फायर की, वो रखी जाती है, तो वो किसके अंदर आते हैं, मेजर फायर फाइटिंग इक्विपमेंट के अंदर। नेक्स्ट आता है फिशिंग शिप किसे कहा जाता है, तो जो मछली पकड़ने का जो जहाज होता है उसे हम किसके नाम से, फिशिंग शिप के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट आता है लेजर वेसल किसे शिप के नाम से किसे जाना जाता है, जो अवकाश जहाज या विश्राम जहाज या नाव जो होती है उसको किसके नाम से, मेजर वेसल शिप के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट आता है उसके बाद में नेविगेशन वेसल शिप किसे, किसे कहा जाता है, हल्के जो जहाज होते हैं उसको किसके नाम से, नेविगेशन वेसल शिप के नाम से जाना जाता है। फिर आता है स्पेशल शिप। स्पेशल जो शिप होता है वो किसे कहा जाता है, यानी जिस जहाज से हम कोई भी रिसर्च करने का, खोजने का काम करते हैं तो वो स्पेशल वेसल शिप कहलाता है। फिर आता है कैरियर शिप। कैरियर शिप होता है जो पैसेंजर, जो यात्री होते हैं उनके ले जाने का जो जहाज होता है वो कैरियर शिप होता है। कार्गो शिप, बल्क कैरियर या जर्नल जो कैरियर होते हैं उनको हम किसके नाम से, कार्गो शिप के अंदर जो है वो आते हैं। फिर आता है जहाज में आग लगने के जो कारण है वो कौन-कौन से होते हैं, तो जब भी आग लगती है वो किस किस कारण से जहाज में लगती है, तो इलेक्ट्रिक शॉर्ट सर्किट के कारण, लापरवाही के कारण, वेल्डिंग या गैस कटिंग का काम कर रहे हैं, मशीन के अंदर घर्षण हो रहा है, बिजली की खराबी है, इलेक्ट्रिक शॉर्ट सर्किट है, और भी किसी भी प्रकार के टेक्निकल प्रॉब्लम है, तो इस प्रकार की सिचुएशन जब होती है तो उस दौरान जहाज के अंदर आग लगने की संभावना बनती है। तो ये था आज का टॉपिक हमारा एयरक्राफ्ट फायर एंड रेस्क्यू। आशा करता हूं बहुत ही अच्छे तरीके से आपको समझ में आया, और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।